नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे shakti ratan capsule के बारे में। shakti ratan capsule से जुड़ी हुई सारी जानकारी देंगे हम इस वीडियो में। शक्ति रतन एक ayurvedic capsule है। इसका उपयोग दुबले पतले शरीर से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। इसके अलावा इसके और भी अन्य उपयोग हैं जिनके बारे में हम आपको बताएंगे। shakti ratan capsule को ayurvedic जड़ी बूटियों से बनाया गया है। शिलाजीत, अश्वगंधा, सफ़ेद मुसली, सतावर, शंखपुष्पी, ब्राह्मी, गिलोय, आंवला, ये सभी ayurvedic जड़ी बूटियां इसमें मिलाई गई हैं। shakti ratan capsule आपको एक सौ पंचानवे रुपये में किसी मेडिकल स्टोर पर मिल जाएगा। shakti ratan capsule के फ़ायदे। shakti ratan capsule का उपयोग दुबले पतले शरीर से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। shakti ratan capsule में अश्वगंधा और शिलाजीत होते हैं, जिससे ऊर्जा के स्तर को बढ़ाया जा सकता है। shakti ratan capsule में कुछ बहुत फायदेमंद सामग्री जैसे कि ब्राह्मी और शंखपुष्पी होते हैं, जिसमें मानसिक सतर्कता और एकाग्रता में सुधार करने में मदद मिलती है। shakti ratan capsule में इस्तेमाल की जाने वाली जड़ी बूटियां जैसे कि आंवला और गिलोय एंटीऑक्सीडेंट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। माना जाता है कि इनमें शरीर की प्रतिरक्षा बढ़ाने वाले बहुत सारे गुण होते हैं। shakti ratan capsule पाचन तंत्र के सभी रोगों को ठीक करके भूख बढ़ाता है और शरीर को तंदुरुस्त बनाता है। shakti ratan capsule के लाभ। shakti ratan capsule में अश्वगंधा होता है, जिससे तनाव और चिंता के लक्षणों को कम करने के लिए उपयोग किया जाता है। shakti ratan capsule में सफ़ेद मुसली होती है, जो कि यौन स्वास्थ्य और जीवन शक्ति में सुधार के लिए उपयोग की जाती है और पुरुषों की यौन शक्ति को बढ़ाता है। shakti ratan capsule का लंबे समय तक उपयोग ना करें। जितने दिन आपके डॉक्टर ने आपको लेने की सलाह दी है, आप उतने ही दिन इस कैप्सूल का इस्तेमाल करें। ज़्यादा इस्तेमाल करने से आपको दिक्कत हो सकती है। shakti ratan capsule खाने का तरीका, एक कैप्सूल सुबह और एक कैप्सूल शाम को डॉक्टर खाने की सलाह देते हैं। shakti ratan capsule का उपयोग खाना खाने के बाद ही करना चाहिए। shakti ratan capsule के नुकसान: जी मचलाना, उल्टी आना, दस्त, सिर दर्द, चक्कर आना, एलर्जी, खुजली। अगर आपको बताए गए साइड इफेक्ट नज़र आते हैं तो आप इस कैप्सूल का उपयोग ना करें। shakti ratan capsule का उपयोग करने से पहले कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। 18 साल से कम उम्र के व्यक्तियों को इस कैप्सूल का उपयोग करने से पहले डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। गर्भवती महिलाओं को shakti ratan capsule का सेवन अपने डॉक्टर की सलाह लेने के बाद ही करना चाहिए। ऐसी स्त्री या पुरुष जो कि किसी भी गंभीर रोगी से पीड़ित हैं या किसी अन्य दवा का सेवन कर रहे हैं, उन्हें इसका सेवन करने से पहले अपने डॉक्टर की सलाह लेनी चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ के मरीजों को shakti ratan capsule का सेवन डॉक्टर की सलाह के बाद करना चाहिए। ऐसी महिलाएं जो कि हाल ही में मां बनी हैं और अपने शिशु को स्तनपान कराती हैं, उन्हें इसका सेवन डॉक्टर की सलाह के बाद ही करना चाहिए। shakti ratan capsule में उपस्थित किसी भी घटक या सामग्री से किसी भी प्रकार की एलर्जी होने पर इसका उपयोग ना करें। हमारे द्वारा दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमें कमेंट करके बताएं और अधिक दवाइयों की जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।